आपकी C-Section delivery हुई, आपने ऐसा क्या किया जो आप इतनी जल्दी रिकवर कर गए, आपने इतनी जल्दी वेट भी कम कर लिया, आपका रूटीन क्या था, आप क्या खाते थे, आपने क्या प्रिकॉशंस लिए? ऐसे तमाम सवालों के आपके जवाब देने के लिए मैं यहाँ पर हूँ। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस video में मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करने वाली हूँ जिससे कि आपकी C-Section delivery के बाद आपकी जो रिकवरी होगी वो बहुत तेज़ी से होगी, आपको कोई परेशानी नहीं होने वाली है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए। एक एक टिप्स को अगर आप चाहिए तो आप नोट करके रख लीजिए और मैं अपना C-Section delivery का एक्सपीरियंस शेयर करूँगी कि उसके बाद मैंने क्या क्या प्रिकॉशंस लिया जिससे कि मैं बहुत जल्दी रिकवर हुई और मैंने अपना वज़न भी कम कर लिया। खैर वेट कैसे कम करना है उसका वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है, अगर आपने ना देखा हो तो आप ज़रूर से ज़रूर देखिए। तो चलिए अब मैं बात कर लेती हूँ कि आपको क्या क्या चीज़ें करनी है और किन बातों का ध्यान देना है। तो सबसे पहले C-Section delivery के बाद आपको अपने टाँकों का ख्याल रखना है। टाँकों का ख्याल कैसे रखना है, वैसे तो डॉक्टर्स आपको बताएंगे कि कैसे आपको ध्यान रखना है, लेकिन आपको डेली उसकी 3 टाइम क्लीनिंग करनी है सोप वाटर वार्म वाटर से। तो जनरली मैं क्या करती थी, सोप वाटर को थोड़ा सा वार्म वाटर में मिक्स करके उसको कॉटन से क्लीन करती थी। आपको उस एरिया को क्लीन करके ज़रूर रखना है। ये इंश्योर करें कि आपके एक भी टाँके पके नहीं। गर्मियों में ज़्यादातर ये होता है कि टाँके पक जाते हैं और अगर टाँके पक जाएंगे तो आपकी रिकवरी जल्दी जल्दी नहीं होगी और आपके घाव जल्दी नहीं सूखेंगे। तो ये प्रॉब्लम से आपको बचना है। दूसरी चीज़ आपको ये करना है, आपको थोड़े लूज़ कपड़े पहनने हैं ताकि उस एरिया में एयर पास हो और जो आपकी जो स्टिचेस हैं वो जल्दी से सूख जाएं। उसके बाद अब मैं बात कर लेती हूँ नेक्स्ट स्टेप की। अब नेक्स्ट स्टेप है कि आपको कॉन्स्टिपेशन से बचना है, क्योंकि अगर आपको कॉन्स्टिपेशन हो गया डिलीवरी के बाद तो आप अगर पॉटी के टाइम प्रेशर लगाएंगे तो स्टिचेस पे आपका जोर आएगा। तो आपको ये चीज़ अवॉइड करनी है। आपको बैलेंस डाइट लेनी है जिसमें कि आपको प्रोटीन होना चाहिए। प्रोटीन आपके स्टिचेस को, आपके घाव को भरने में मदद करेगा। आयरन रिच होना चाहिए और कैल्शियम रिच होना चाहिए, विटामिन सी होना चाहिए। विटामिन सी भी रिकवरी में आपको हेल्प करती है। तो आपको ध्यान देना है कि आप एक बैलेंस डाइट ले रहे हैं, क्योंकि आपको ब्रेस्ट फीड भी कराना है, आपकी बॉडी को भी रिकवर करना है, प्लस आपको अपने बेबी को भी फीड करना है। तो आपको बहुत सारे लोग ऐसे भी मिलेंगे कि जो बोलेंगे आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं खानी हैं और सिर्फ खिचड़ी ही खिचड़ी खानी है। ऐसा नहीं है, आप सब कुछ खा सकते हैं, लेकिन थोड़ी स्पाइसी अवॉइड करें। खा सकते हैं पर बहुत कम खाइए, ऑयली फूड थोड़ा सा अवॉइड करिएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप दलिया ही खा रहे हैं, दूध और दलिया ही खा रहे हैं, सिर्फ आप खिचड़ी ही खा रहे हैं, ऐसा नहीं है। आपको हरी सब्जियां भी खानी है, आपको फ्रूट्स भी खाने हैं और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, आपको फाइबर रिच फूड्स पे और फ्रूट्स पे ज़्यादा फोकस करना है ताकि आपको कॉन्स्टिपेशन ना हो। अगली टिप है कि आपको पानी बहुत ज़्यादा पीना है। पानी पीना है जिससे कि आपको कॉन्स्टिपेशन भी नहीं होगा। दूसरी चीज़, आप बेबी को फीड कराएंगे तो ऑब्वियसली वो आपके बॉडी के वाटर इंटेक पे ही डिपेंड करता है। ब्रेस्ट मिल्क की सप्लाई भी उससे बढ़ती है। तो वाटर जैसे कि आप जानते हैं वो नेचुरल डिटॉक्स करता है, तो इसलिए आप वाटर लेना ही लेना है। अब मैं बात कर लेती हूँ नेक्स्ट टिप की कि नेक्स्ट टिप क्या है।
अब
नेक्स्ट टिप ये है कि आपको बहुत सारे लोग ये भी बोलेंगे कि Delivery के बाद, स्पेशली C-Section delivery के बाद आपको बेड रेस्ट ही करना है 3 महीने तक। ये सरासर गलत है। अनटिल एंड अनलेस अगर आपके डॉक्टर ने नहीं एडवाइस किया है बेड रेस्ट, तो आपको बेड रेस्ट नहीं करना है। इनफैक्ट Delivery के बाद ही दूसरे दिन से ही डॉक्टर बेबी what happen, दूसरे दिन से ही डॉक्टर आपको बोलेंगे कि आप उठ के जाइए वॉशरूम तक, खुद से आपको जाना है और धीरे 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 करके आपको वॉक के ड्यूरेशन को बढ़ाना है। जैसे मेरा था कि मैं अगले दिन से ही उठ के वॉशरूम गई। आपको हेल्प लेनी पड़ेगी, उठने में हेल्प चाहिए, आपको लेटने में हेल्प चाहिए, लेकिन 3 महीने तक आपको बेड रेस्ट करना है ये सरासर गलत है, ऐसा नहीं करना है। धीरे धीरे करके आपको वॉक करना है, इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा, आपकी रिकवरी अच्छी रहेगी। और अगर आपको डॉक्टर ने मना किया है, बेड रेस्ट ही बोला है, क्योंकि हर केसेस सेम नहीं होते हैं, हर C-Section delivery की स्टोरी सेम नहीं होती है, तो इसलिए ज़्यादातर तो आपको वही चीज़ें फॉलो करनी है जो डॉक्टर की है, डॉक्टर ने आपको बताई हैं। पर अगर आपका केस नॉर्मल है जैसे कि मेरी तरह था, तो आपको वॉक करना ही करना है। उसके बाद अब मैं बात कर लेती हूँ नेक्स्ट टिप की। नेक्स्ट टिप ये है कि आपको मसाज करवाना है बॉडी की। जैसे आप Delivery के बाद मसाज करवाते हैं, नॉर्मल Delivery में फुल बॉडी मसाज होती है, लेकिन C-Section में आपको पेट की मसाज नहीं करवानी है। आप हाथ की मसाज करवा सकते हैं, आप पैर की मसाज करवा सकते हैं। इससे आपको रिलैक्स फील होगा, आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा। अब जो सबसे इम्पॉर्टेंट टिप है वो है कि आपको हैवी ऑब्जेक्ट लिफ्ट नहीं करना है, हैवी चीज़ नहीं उठानी है। और क्योंकि कुछ जैसे पुराने ज़माने के फैमिली मेम्बर्स होते हैं, उनमें लोग बोलेंगे अरे मेरी Delivery के टाइम में तो मैंने ये सब किया था और तुम भी कर सकते हो, पर आपको ऐसा नहीं करना है। आफ्टर ऑल ये आपकी बॉडी है, आपको पता है आपके साथ क्या चीज़ें हैं, और डॉक्टर ने आपको अगर एडवाइस किया है, और डॉक्टर वैसे कहते ही हैं C-Section delivery के बाद कि आपको हैवी चीज़ें नहीं उठानी है, तो आपको बिल्कुल भी नहीं उठाना है, चाहे आपको कोई कितना भी प्रेशराइज करे।
तो I hope इस वीडियो में मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट टिप्स क्लियर कर दिए हैं, सारे इंपॉर्टेंट टिप्स बता दिए हैं। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, मैं ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई करूँगी। I hope video आपको अच्छा लगा होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करें और शेयर करें ताकि और भी वुड बी मॉमीज़ की हेल्प हो सके और न्यू मॉमीज़ की हेल्प हो सके। और मेरे चैनल Chikusworld को सब्सक्राइब करें, मैं ऐसे ही वीडियोस आप सबके लिए लाती रहूँगी।